हेलो दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपसे वादा किया था आज हम फॉल्ट कवर करने वाले हैं तो मोबायल में ज्यादा तर फॉल्ट, चार्जिंग से रिलेटेट फॉल्ट आप देखेंगे ज्यादा तर आता है चार्जिंग छोड़ रहा है या तो नहीं हो रहा है या तो दिखाता है बढ़ता नहीं है इस तरह से चार्जिंग का फॉल्ट ज्यादा है तो हम आज इस वीडियो में चार्जिंग फॉल्ट को कैसे आपको दूर करना है चार्जिंग करनेक्टर कैसे लगाना है और किन बातो तो charging का fault बनाते समय हमें सबसे पहले ध्यान देना है इसकी जो battery है वो perfect है कि नहीं ठीक है battery perfect होगी तो ही charge होगा तो battery check करने के लिए सबसे पहले हम booster machine में इसे चेक करेंगे अगर battery खराब होगी तो यह boost नहीं होगी ठीक है battery अगर खराब होगी तो boost नहीं होगी तो इसे हम check कर लेते हैं यह आपकी battery क्योंकि अगर यह boost होगी तो इसका light dim होगा हाँ team हो रहा है ठीक है मतलब इसका मतलब है कि battery आपकी perfect है तो आगे हम check करेंगे इसे charging connector कैसे charging connector का voltage इस पर आ रहा है कि नहीं वो सब हम आगे check करेंगे ठीक है पहले इसे हम आप open करेंगे तो यह हमारा mobile अभी खुल चुका है इसमें charging connector नीचे है यहाँ पर यह charging connector को देखी यह पाने जाने के वोज़े से यह damage हो चुका है तो यह जो इसके उपर लगा हुआ है इसे antenna कहते है antenna ठीक है अब माइक इसके बगल में है तो हम ध्यान देंगे कि जब हम blower से इसे change करेंगे तो माइक खराब हो सकती है गरम होके तो इसके लिए हम इससे safety के लिए निकाल के रख लेंगे उससे बाद में वापस लगा देंगे ठीक है निकालते समय में ध्यान देना है माइक का पॉइंट कहाँ पर कौन सा था तो इसका प्लस जो था वह बाहर की तरब था और यहां पे symbol भी दिखाया गया माइक का ठीक है तो जब वापस माइक लगाएंगे तो इसका प्लस साइड जो है वह बाहर रहेगा अब इसे अब जैसा मैंने आपको बताया था PCB stand में fix करेंगे PCB stand का इस्तेमाल करना मैंने आपको दूसरे वीडियो में बताया है PCB stand का इस्तेमाल कैसे करना है फिर भी आप देख लीजिए एक बाइस की फिटिंग हो गई तो अब यह निकालते समय जो है आपका हिलेगा नहीं बिल्कुल अब इसे हम ट्वीजर की सायता से निकाल देंगे और तो आई हम अब ब्लोवर की सायता से इसे निकालेंगे ब्लोवर से चार्जिंग कनेक्टर निकालते समय हम ध्यान देंगी जो इसकी हवा है और नहीं चार्जिंग कनेक्टर पे ही रहे हैं उकके अलावें और किसी कंपोनेंट को ना लगे इसके लिए और चार्जिंग कनेक्टर निकालते समय हम हीट ज nostalgia जादा और यर कम तल्वा आपको पहले वीडियो में बताया है इसके बारे में, ब्लोवर के बारे में, तो अगर आप मेरा पहला वीडियो देखेंगे, तो उसमें आपको समझने आ जाएगा, कि ब्लोवर का इस्तमाल कैसे करना है, और देखिए अब दीरे दीरे, फोड़ा समय लेगा ये, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि जब वो निकलन जाएगा, जब गरम हो जाएगा, तो बस आपको ये ख्याल रखना है, कि हवा जो इसकी जो गरम हवा है, सरकिल बोड़ पे और गहीं आई जाएगा, देखिए आतानी से आप ये निकल चुका है, ठीक है, तो इसका चार्जिंग करनेक्टर निकल गया है, चार्जिंग करने क्योंकि हम कनेक्टर लगा के देते हैं, फिर दो दिन बाद वापस उखड जाता है, इसके लिए इसके जो लेग और इसकी मजबूती है, इसके उपर ज्यादा ज्यान देंगे हम, तो पहले जो इसके जो होल है, जिसमें ये बिठेगा, उसको हम अच्छी तरह से साफ कर ले लेता है, जो शोल्डर है, इसको वापस मतलब खीचने के काम आता है, ठीके, तो अब इसकी साफ़ता से हम इसका जो होल लईए, ये जो पूरा पैक है, इसके होल को क्लियर करके, इसे आसानी से बिठा के, और उसके बाद शोल्डर की साफ़ता इसे मजबूती देंगे, ठी तो इसके लिए हम बड़े आइरन का इस्तमाल करेंगे, इससे क्या होगा, ये गरम जादा होता है, और आसानी से ये खीच लेता है, तो देखते हैं, अब इसका जो होल है, वो क्लियर हो चुका है, यहाँ पे, अब यहाँ देखेंगे, यहाँ पे पहले ये था, भरा हुआ अब इसे हम आसानी से बिठा देंगे, बिठाने से पहले एक बार यहाँ पे पेश्ट लगा देंगे, ताकि जब इससे शोल्डर करें तो वो आसानी से पकड़ ले, ठीक है, और एक बात इसमें ध्यान देनी है, जो चार्जिंग कनेक्टर, जो चार्जिंग कनेक्टर का ज में दो ही पॉइंट होते हैं प्लस-पाइनस तो यह जो आपका एक first and last फर्स्ट वाला जो ही इस तरफ का जो first है यह आपका plus point है और यह आपका minus point है यहाँ पे जो यह जो आपका minus point है और यह plus point यह अच्छी तरह से shoulder आपका हुआ है कि नहीं वो एक बार आपको कंफर्म लेना है और इसका जो चार्जिंग कनेक्टर के सबसे पहले तो हमें मजबूती पर इसकी ध्यान देनी है तो ताकि यह अच्छी तरह से बैठ गया है अब यह दुबारा उखड़ेगा नहीं इसका खेल करना है ठीक है तो अब हम इसको करते हैं इसके लेक को यह पर शुल्डर तार पूरा इसका ये लेख एक्दम मजबूती से जैसा हम चाते वैसा एक्दम मजबूती इसने पकड़ लिया एक बार कन्फर्म कर लेंगे मजबूती अच्छी तरह से देना है आगे यहां से भी इसको हम मजबूती दे देते हैं क्यों इसका इस्तेमाल जो है डेली बेसिस पर यूज होता है आपको अधर कोई काम करेंगे नहीं करे या ना करे लेकिन चा आप से इसका प्रॉब्लम भी ज्यादा आता है चार्जिंग का और मजबूती पर इसलिए हमें इसका ज्यादा ध्यान देना है कि कहीं यह जल्दी से उखड न जाए तो अब लगबग यह मजबूत हो चुका है अब इसका जो प्लस और माइनस पॉइंट है जैसा मैंने इस एक इसका इस्तेमाल करना है यह जो आपका पतला वाला है इसका इस्तेमाल करना है ठीक है तो यह हम इसके प्लस और माइनस पॉइंट को शूल्दर कर देंगे ठीक है यह इसका प्लस पॉइंट और यह इसका माइनस पॉइंट ठीक है चलिए अब इसको हम कन्फर्म करेंगे चार्जर लगा के यह चार्ज हो रहा है यह नहीं तो अब यह चार्जिंग कन्टर लग चुका है एक बार पैक करने से पहले हम कन्फर्म कर लेंगे कि चार्ज हो रही है नहीं क्योंकि पैक करने के बाद अगर चार्ज नहीं हो रही तो फिर से पूरा खुलना पड़ेगा मोबाईल तो इसके लिए हम एक बार ओपन में ही चेक कर लेंगे कि हमारा फॉल्ट ओके हुआ या नहीं तो चार्जर हमने लगा दिया है बैटरी साथ बराबर से नहीं लगी है हाँ यह देखिए यह कनेक्टर हमारा लग चुका है और मोबाइल चार्ज भी हो रही है ठीक है तो अगर सपोज आपकी वैटरी चार्ज नहीं है तो इसे हम वोल्टेज मशीन जो मैंने सेकेंड वीडियो में बता है उससे भी कन्फर्म कर सकते हैं वोल्टेज मशीन में आप इसे चार्जर रगा कर प्लस और माइनस पॉइंट को टच करेंगे तो 4.2 वोल्टेज बताएगा जो कि करन्ट बैटरी को जाता है वो आपका यह शो करेगा देखे 4.2 पावर वोल्टेज मशीन में यहां पर देखे अब यह आपका मोबाइल ओन हो चुका है पावर ले रहा है ठीक है 4.2 अगर यहां पर बता रहा है तो मतलब बैटरी कनेक्टर को आपको जितना वोल्टे चाहिए वो जा रही है और परफेक्ट आपका मोबाइल चार्जिंग भी हो रही है ठीक है याने अब यह आपका मोबाइल रेडी हो चुका है अब इससे सिफ हमें पैक करना है तो दोस्तों हमारा मोबाइल पैक हो चुका है पुरी तरह से और चार्ज भी हो रहा है अब बह खड़ेगा नहीं तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये बताना ना बूलें ठीक है दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं जिससे की जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए